तो दोस्तो मैं मनुजयन, MI, या फिर Xiaomi, या फिर Redmi, इंडिया से आज से मैं दो कैमरे वाला फोन लॉंच करने बाला हूँ हाँ बाल वाल थोरे से आगया है, पांक तेल वेल लगाया है मैंने अवे वो दो कैमरे वाला फोन लॉंच करेगा, शाले हम तीन कर देंगे अवे तुम सब लिक लो पुराने खेट के मूली, हम 4-4 कैमरे वाला लॉंच करेंगे हाँ मैं पुराने ख़लारी बाबू, हम 6-6 कैमरे वाला फोन लॉंच करेंगे अवे लोल, इसमें तो कैमरा ही नहीं है, कैमरा इकिदर गया बे तो कुछ इसी तरह से सभी कंपनिया रेस लगा के दौर रही है कोई तीन कैमरे वाला फोन लॉंच कर रहा है तो आखिर आपको पता भी तो होना चाहिए इन सभी कैमरे का यूज क्या है तो सबसे पहले बात करते हैं देप्ट सेंसर की तो उसका काम मेंली यही होता है कि आपका जो अब्जेक्ट है और आपका जो बैग्राउंड है वो दोनों को अलग अलग करता है ठीक है फर एक्जांपल मैं आपको एक्जांपल लेता हो मालो आप किसी भी बंदा या फिर आपकी यहां अतनी हो सकती है तो मालो आपकी इसी बंदे का फोटो की लिक करें सब्दी ब्रीक तो वहां पे आप लोग तो कीर रहे प्वेट का फोटो किलिक करता है ठीक है और जो हमारा जो depth sensor होता है हुँर इफ ये डेट कैमरा के लो वो जो है वो एक background का सीछ फोटो किलिक करता है वो ठीक है और यह दोनों फोटो जब कलिक हो जाते है तो उसके बाद बहुर जाता है यानवे इमेज प्रॉसेसिंग का मतलब पॉरसेशर होता है या उसमें जाता है तो उसको यह पता चल जाता है बहुत आसानी से की भाई ये बैगराउंड है और यह जो हो एक आदमी है यानि ये जो वो एक आपजेक्ट है थीक है तो यानि कि उसको focus में हमें रखना है और बेग्राउंड को बलर करना थीक है तो इससे क्या होता है कि वो जो जो depth sensor ने जो camera जो depth sensor ने जो photo click क्या न तो वो क्या होता है कि उसको बलर कर देता है पीछे जो ठीक है और जो हमारा जो main sensor जो object का photo किलिक कर रहा है उसको वो highlight में यानि focus में रहने देता है तो इसी को वैस हमें bokeh mode जो है या फिर पीछे का जो बलर आता है वो काफी अच्छे से आता है वहापे उसके edges बगरा काफी अच्छे से हमें देखने को मिल जाता है तो मिलनी इसका काम यही होता है कि अगर आपने गल्फ्रेंड को फोडो किलिक कर रहे हो तो उसका background जो है वो काफी जादा अच्छे से बलर होगा नहीं करता है मतलब जो एजिस होते हैं कहीं पर हमारा बाल जो है वो बलर बलर सा हो जाता है तो वह सब्सक्राइब कर देना च्छे से हमारा जो बलर आता है वो काफी अच्छा आता है और जो सब्सक्राइब कर दोनों में तो देखो तो यहाँ पर आपको ऑप्टिकल जूम देखने को मिल जाता है या पर टू एक्स का हो सकता है और जितना भी जूम इसमें दिया हुआ हो तो ना भी आप जूम कर लोगे तब भी आपके फोटो क्वालिटी जो है वह वह फटेग नह सब्सक्राइब तो दोस्तों इसको समझाने के लिए मैं तुरस आपको रियल एक्सांपल देता हूं रियल लाइफ का ठीक है तो मालों कि आपने कई बार देखा होगा ऐसा फोटो जो कोई भी चीडियां आउपर में उर रहा है आसमान में और वहां पर आपको जो है वह एक या फिर ऐसे जो हो काफी सारे एक्जांपल जैसे के आप लोग देख रहें स्कीन पर ऐसे सारे फोटो लेते हैं तो वह फोटोग्राफर क्या करता है कि वह भाई टेली फोटो लेंस का यूज करता है अपने कैमरे में जिसकी मस्ते वह जूम करके और इतनी अच्छी जो है ले पाती है और इसके जो बैग्राउंड बगर है वह काफी जादा बोके मोटर बहुत की अच्छा देखने को मिलता है ठीक है यह तो यह तो जाके ग्राउंड पर लेगा नहीं तो पढ़ेंगे इसके पिछे बारें बल्ला और यह भी बॉल की तरह उड़ जाएगा तो इस वाइड एंगल वाइड एंगल खेल दी जाए और खेल तो देखो दोस्षु LO remind काव चुटे से के एक फोटो तो बनती है न क्या होगा है यहां पर क्हम होगता है वहां जो बहुत सारे लोग है या फिर यह वह है तो वहाँ ही पर काम आता है या अल्टरा वाइड कहलो या फिर वाइड एंगल कहलो वहाँ पर काम आता है इस मोड में आप स्विच करके लेते हो तो यह जो है बहुत जादा कब्रेज को जो क्याप्चर कर लेता है वहां पर सारे के सारे जो भी आपके रिस्दार है वो सारे के सारे आ जाते हैं और किसी की नहीं कटती है मतलब समझ रहे हो ना मतलब फेस किसी की नहीं करती है और सारे के सारे वो फ्रेम में आ जाता है वहां पर हम फोटो किलिक कर पाते हैं तो मेलनी इ तो यही इसका काम होता है कि छोटे से एरिया में बर एरिया को कैप्चर कर पाऊ ठीक है चलो फिर तो अब दोस्तों बात करते हैं माइक्रो और होता है माइक्रोवन हाँ मधार माइक्रोड एक मिलनी जो यूजस ए है वह होता है छोटे ऑपजेक्ट की फोटो किलिक करने में ठीक है जासे कि मालोग आप कहीं भी पानी चुन्ट दे यहां पे इसे कोई पत्ते पिया लिए और उस पानी की बूंत की फोटोगा करना चाहते हो ठीक है या फिर कहीं भी आप वो कीडी छोटा सा बैठाा हुआ आफो तो किले करना चाहने च्छोटब आप अच्छे से यह तो यहीं काम आता है माइक रोग केम्रा अगर आप कमरासे पते हो फॉकस ही नहीं कर पाएगा उस उस में जब दाना नजदीक लेकर जाओंगे तो ठीक है तो यहीं जो है वह आपने देखाओगा फोटोग्राफी में जो है चोटे-छोटे-चोटे कीडि का फोटो या फिर बहुत सारे छोटे-छोटे चीज़ों को एकडम डीटेल में हमें बहुत ती अच्छे जो है फोटो देगन काम काम कमपनिया करें नाम पर कम नें क्यांति हैं और वह भी करपा ठीक है यह तो आला के टॉपीक गया लेकिने इसका काम होता है चोटे-चोटे चीज़ों को फोटो जो है बहुत ही अच्छे क्वाल्टी से किलिक कर पाओगे तो आप लोग समझ होगे माई करो केमरा समझ रेहो ना समझ रेहो ना समझ रेहां समाजी इंटी हो राए ना चलो फिर वीडियो को लाइक करदो चैनल को सब्सक्राइब करदो घंठते को भी दवा देना निजा कोएँड में पताओ कैसा लगा वीडियो और वह चिंटू